Hello everyone, welcome to logicpathshala channel. आज का हमारा टॉपिक रहेगा एंशिएंट हिस्ट्री का Chera, Chola and Pandya dynasty की हम एमसीक्यू करेंगे। ये जो एमसीक्यू हम करने जा रहे हैं ये आपके एग्ज़ाम में बहुत बार पूछे गए हैं और ये आपके एग्ज़ाम में बार-बार रिपीट होते हैं। इस लेक्चर का PDF आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। So let's begin the session. Question number one is who is known as Napoleon of South India. तो आपने क्या बताना है, दक्षिण भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option first, that is Rajendra Chola. Well, अगर हम बात करें राजेंद्र चोला की तो इन्हें क्या कहा जाता है? Napoleon of South India. इन्हें और क्या कहा जाता है? पंडिता चोला। और इन्होंने क्या कौन-कौन सी जगह जीती है? श्रीलंका, और फिर बाद में किसे जीता था? कलिंगा को। Question number two is the Chola dynasty reached its zenith during the reign of which king. तो इसमें क्या पूछा गया है, चोल वंश किस राजा के शासनकाल में अपने चरम पर पहुंच गया था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option second, that is Rajendra Chola one. Question number third is who among the following laid the foundation of the Chola empire in the ninth century AD. तो आपने क्या बताना है कि इनमें से किसने नौवीं शताब्दी ईस्वी में चोल साम्राज्य की नींव रखी थी? तो किसने रखी थी नींव? तो इसका आंसर रहेगा आपका option first, that is Vijayalaya. Well, अगर हम देखें the founder of medieval Chola empire Vijayalaya Chola provided the Chola empire with a strong base. अगर हम देखें कुछ रूलर्स और इनके रिलेटेड एम्पायर्स तो ये पेपर में अक्सर पूछे गए हैं। जैसे कृष्णा वन है, ये कौन से एम्पायर से था? राष्ट्रकूटा से। ये है आपका प्रनांतक, ये है चोला एम्पायर से। राजा राजा चोला किससे है? चोला एम्पायर से। Question number fourth is the reign of which dynasty is regarded as the golden age of South India. किस राजवंश के शासनकाल को दक्षिण भारत का स्वर्ण युग माना जाता है? तो किसे माना जाता है? तो वे माना जाता है चोलास को। तो जो चोलास है इनके टाइम को हम क्या किस उससे जानते हैं? Golden age of South India.
Question number fifth is which Chola ruler was popularly called victor of the Ganga? किस चोल शासक को लोकप्रिय रूप से गंगा का विजेता कहा जाता था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा option four, that is Rajendra Chola one. Well, अगर हम बात करें राजेंद्र चोला वन की तो इन्हें किस नाम से जाना जाता था? विक्टर ऑफ द गंगास। इन्होंने किस किसे जीता था? ओडिशा को, बंगाल को, बर्मा को। बर्मा आज के टाइम पे किसे कहते हैं? म्यांमार को। और इन्होंने अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स को भी जीता था। Chola dynasty was at its zenith during his reign. तो जो हमने ये क्वेश्चन कर, ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं कि जो चोला डायनेस्टी है ये अपने जेनिथ पे थी, किनके टाइम पे? राजेंद्र चोला वन के टाइम पे। राजेंद्र वन ने टाइटल, कौन सा टाइटल एज्यूम किया था? गंगाई कोंडा, ठीक है, गंगाई कोंडा चोला का। और इन्होंने बिल्ट करी थी कौन सी city? Gangaikonda Cholapuram. Question number six is the deity in most of the temple in Chola dynasty. Chola वंश के अधिकांश मंदिरों में देवता, तो ये इसमें पूछा, इसमें ये पूछा गया है कि जो डीटी किसे कहते हैं? भगवान को। तो जो the deity in the most of the temples, तो चोला डायनेस्टी के टाइम पे कौन से भगवान आपको देखने को मिलते थे टेम्पल्स में? तो वे थे शिवा। तो इसका आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी। तो ये देखिए इसमें लिखा है ना, most temples from Chola reign are dedicated to Lord Shiva. These temples of southern India represent outstanding creative achievement in the architectural conception of the pure form of the Dravidia type of temple. तो आपको कौ-, कौन से टेम्पल देखने को मिलते थे? द्रविडिया टाइप ऑफ टेम्पल्स, ठीक है, सदर्न इंडिया में। Question number seventh is dynasty famous for efficient rural administration was. कुशल ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश कौन सा था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option one, that is Cholas. Thousands of inscriptions found in the temples provided detail information. तो इन्होंने क्या कहा है कि हमें बहुत सी इंस्क्रिप्शंस मिली थी कहाँ पे? टेम्पल्स में, जिसमें क्या इंफॉर्मेशन दी गई है, किस रिगार्डिंग? एडमिनिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग, सोसाइटी के रिगार्डिंग, इकोनॉमी के रिगार्डिंग और कल्चर के रिगार्डिंग, किसके? चोला पीरियड के। Question number eight is the Chola dynasty reached its zenith during the reign of which among of the following. तो ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है, तो इसके पास ये आपके पास चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर क्या है आपका? Option two, that is Rajendra Chola one.
Question number ninth is which of the following temple was not built by the rulers of imperial Chola dynasty? निम्नलिखित में से कौन सा मंदिर शाही चोल वंश के शासकों द्वारा नहीं बनाया गया था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो कौन सा नहीं बनाया गया था? तो वे था आपका कैलाश टेम्पल एट एलोरा। ठीक है, तो वेल अगर हम कैलाश टेम्पल की बात करें तो जो आपका कैलाश टेम्पल है ये लार्जेस्ट रॉक कट हिंदू टेम्पल है। कहाँ पे देखने को मिलेगा आपको? एलोरा में, जो एलोरा केव्स महाराष्ट्र में। ठीक है, Kailash temple is the largest of the 34। इसमें आपको बुद्धिस्ट, जैन और हिंदू केव टेम्पल्स देखने को मिलेंगे। Question number tenth is the the Amara Nayak system was a major political innovation of which Indian empire? तो आपने क्या बताना है, अमारा नायक प्रणाली किस भारतीय साम्राज्य का एक प्रमुख राजनीतिक नवाचार था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option 4, that is Vijayanagara. Well अगर हम बात करें अमारा नायक सिस्टम, ये है आपका major political innovation of the Vijayanagar empire. Most probably many features of this most probably many features of this system were derived from the data system of the Delhi Sultanate. तो इस जो ये आपका अमारा नायक सिस्टम है, इसमें जो आपके बहुत से फीचर्स हैं वह कहाँ से देखे गए हैं? आपके दिल्ली सल्तनत से, वहाँ से डिराइव हुए हैं। Question number eleventh is who built the temple dedicated to Lord Shiva at Gangaikonda Cholapuram? तो इसमें क्या पूछा गया है आपसे, गंगाई कोंडा चोलापुरम में भगवान शिव को समर्पित मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका राजेंद्र चोला वन। इन्होंने साथ ही साथ सिटी भी फाउंड करी थी गंगाई, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि इन्होंने सिटी फाउंड करी थी गंगाई कोंडा चोलापुरम, और इन्होंने कंस्ट्रक्ट किया था फेमस रामेश्वर टेम्पल। ठीक है, he built Shiva temple at Gangaikonda Cholapuram. Question number twelfth is who founded the Chola empire? तो इसमें क्या पूछा गया है कि जो चोला एम्पायर है इसकी स्थापना किसने की थी? तो किसने की थी? तो इसका आंसर रहेगा आपका option 1, that is Vijayalaya.
Chola Empire was founded by Vijayalaya. He took over the Tanjore kingdom in the 8th century and led to the rise of mighty Cholas by defeating the Pallavas. तो इन्होंने किसको हराया था? तो इन्होंने हराया था पल्लवास को। Tanjore was hence made the first capital of the eminent Chola Empire. तो जो चोला एम्पायर की आपकी पहली कैपिटल बनी थी तो वे थी आपकी Tanjore. Question number thirteen is who assumed the title of Gangaikonda Chola. तो इसमें क्या पूछा गया है, गंगाई कोंडा चोला की उपाधि किसने ग्रहण की थी? तो ये मैं आपको बता चुकी हूँ। तो आपके पास ये चार ऑप्शन है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा option one, that is Rajendra one. Rajendra one was a Tamil Chola emperor of South India who succeeded his father Raja Raja Chola one. तो जो इसमें क्या बताया गया है कि जो राजा राजा चोला वन है, इनके आगे बेटा, इनका आगे बेटा कौन है? राजेंद्र वन, जिन्होंने सक्सीड किया था अपने पिता को। फिर चोला रूलर राजेंद्र वन ने अपना ये टाइटल अज्यूम किया था, कौन सा? Gangaikonda Chola. Question number fourteen is which Chola king conquered the whole of Ceylon और श्रीलंका। तो आपने बताना है कि कौन से चोला किंग ने सेलोन, जिसे कि हम आज श्रीलंका के नाम से जानते हैं, उसे जीता था। तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option one, that is Rajendra Chola one. तो ये देखिए यहाँ पे आपका राजा राजा चोला वन आ गया है। वेल, हमें इसमें इसका आंसर है राजेंद्र चोला वन, ठीक है। राजा राजा चोला जो हैं वह इनके पिता थे। Question number fifteen is who among the following is the most frequently mentioned text in the inscription of Cholas who ruled in Tamil Nadu. तो इसमें क्या पूछा गया है, तमिलनाडु में शासन करने वाले चो, चोलों के शिलालेख में निम्नलिखित में से कौन सा कर सबसे अधिक बार उल्लेख किया गया है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा option one, that is वेटी। वेल, अब हम इसके बारे में बात करते हैं। तो जो ये वेटी टैक्स है is the most frequently mention tax in the inscription of Cholas who ruled in Tamil Nadu. तो देखिए चोलास ने कहाँ रूल किया है? तमिलनाडु में। तो जो वेटी टैक्स है इसे बहुत बार इंस्क्रिप्शंस में आपको देखने को मिला है। तो वेटी क्या है, एक तरह का कैसा टैक्स है? Was a form of forced labour tax. तो ये किन लोगों पे लगाया जाता था? कॉमन पीपल, जो आम लोग हैं उनके ऊपर वेटी टैक्स लगाया जाता था। इसमें क्या होता था कि जो आम लोग हैं उन्हें क्या किया जाता था, फोर्स किया जाता था कि वह काम करें किसके लिए, अपने राजा के लिए, और किनके लिए, जो विलेज के लैंडलॉर्ड्स होते हैं उनके लिए, लेकिन उन्हें कोई भी वेजेस, कोई भी पैसे नहीं दिए जाते थे।
Question number sixteen is who among the following built the Brihadeshwara temple in Thanjavur dedicated to Lord Shiva? तो इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने भगवान शिव भगवान शिव को समर्पित तंजावुर में बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option one, that is Raja Raja Chola one. Well well, अगर हम बात करें राजा राजा चोला वन की, तो इन्होंने बिल्ड करवाया बनवाया था बृहदेश्वरा टेम्पल, जो कि कहाँ पे है, तमिलनाडु में। और किसे डेडिकेटेड है ये, लॉर्ड शिवा को। अब ये टेम्पल इम्पोर्टेंट क्यों है? ये इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि Brihadeeswara temple turn thousand years in two, two thousand ten में, तो 2010 में इसे हज़ार साल कंप्लीट हो गए थे। और ये किसका पार्ट है, यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट है। Question number seventeenth is who conquered several trans Ganga kingdoms and assumed the title of Gangaikonda Chola? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर क्या रहेगा? तो इसका आंसर रहेगा आपका राजेंद्र चोला वन। तो option two is the right answer. Well अब हम बात करते हैं एटीन्थ क्वेश्चन की। Who among the following known for ending the Kal Kalabhra rule marking the beginning of new era in Tamil speaking region? तो इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन तमिल भाषी क्षेत्र में एक नए युग की शुरुआत को चिन्हित करते हुए कालभ्र शासन को समाप्त करने के लिए जाना जाता है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option A, that is Kandungan. ठीक है। Question number nineteenth is who among the following Pandya ruler performed the Hiranyagarbha and Tulabhara rituals? निम्नलिखित में से पांड्य शासकों में से किसने हिरण्यगर्भ और तुलाभरा अनुष्ठान किया था? तो वह किन्होंने किया था? तो इसका आंसर रहेगा आपका option B, that is Arikesari Maravarman. Question number twentieth is who among the following constructed Shri Vallabh Pereri big lake? निम्नलिखित में से किसने श्री वल्लभ परेरी बड़ी झील का निर्माण किया था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा option A, that is Srimar Srivallabha.
Question number 21 is who was the contemporary of the great Saivite saint and author Manickavasagar who wrote the epoch making book Thiruvasagam? तो इसमें क्या पूछा गया है, महान शैव संत और लेखक मणिकवसागर के सम, समकला, समकालीन कौन थे जिन्होंने युग बनाने वाली पुस्तक तिरुवसागम लिखी थी? तो इसका आंसर क्या है? तो वे है इसका option D, that is Varagunavarman Varman two. Question number 22 is which of the following Pandya ruler took the title of Pandyadhiraj? तो किन्होंने लिया था ये टाइटल? आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है option A, that is Kadangan. Question number twenty third is Pandya king's name mention in Silappatikaram. तो किसमें, किस पांड्या किंग का नेम इसमें मेंशन है? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो वे है नेदुनजेलियन वन का। तो इसका आंसर रहेगा option C. Question number twenty fourth is who among the following Pandya ruler oppose the Chola king of Thanjavur at Kodumbalur and plunder the Chera capital at Vanchi in Kongu Nadu? निम्नलिखित में से किस पांड्या शासक ने कोडुम्बलूर में तंजावुर के चोल राजा का विरोध किया और कोंगु नाडु के वांची में चेरा राजधानी को लूटा? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो ये है आपका option C, that is Maravarman Rajasimha three. Question number twenty fifth is who among the following Chola ruler built Solesvara temple at Narthamalai Pudukkottai? तो ये इनमें से कौन सा रूलर है जिन्होंने बिल्ड किया है, चोला रूलर जिन्होंने क्या बनाया है, सोलेश्वरा टेम्पल। तो कौन है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है विजयालय चोला। तो इसका ऑप्शन ए रहेगा answer. Question number twenty six is who among the following had written Tamil hymn on Shiva of the Chidambaram temple? तो इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने चिदम्बरम मंदिर के शिव पर तमिल भजन लिखा था? तो किसने लिखा था? तो इसका आंसर है option A, that is Arinjaya Chola.
Question number 27 is who built the Brihadeshwara temple in Thanjavur which is one of the largest Hindu temples? तो वेल, इसे हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं। तो जो आपका बृहदेश्वरा टेम्पल है जो कि थंजावर में है, कहाँ पे है वह? तमिलनाडु में। तो ये किसने बनवाया था? तो इसका आंसर रहेगा आपका option C that is Raja Raja Chola one. और ये बृहदेश्वरा टेम्पल वही है जो कि आपकी यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी है। Question number 28 is who was the last ruler of Chola dynasty? तो आपने ये बताना है कि लास्ट रूलर कौन है। तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा आपका option B that is Rajendra Chola three. Question number 29 is consider the following statement about Kulothunga Chola two. His reign was known for general peace and good governance. Second में कहा गया है he was also called Thiruneeru Chola. तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट ठीक है? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी। तो ये दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल ठीक हैं। Question number 30 is the famous grammatical work in Tamil Veerasoliyam was written by Buddhamitra during which of the following reign of Chola king? तो आपने क्या बता क्या बताना है, तमिल में प्रसिद्ध व्या, व्याकरणिक कार्य वीरोसीलियम बुद्धिमित्र द्वारा चोल राजा के निम्नलिखित में से किस शासनकाल के दौरान लिखा गया था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा option A that is Veer Veer Rajendra Chola. Question number thirty first is who among the following built a new capital city called Gangaikonda Cholapuram to commemorate his victory after defeating Mahipala the Pala king of Bengal and Bihar? तो इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किसने बंगाल और बिहार के पाल राजा महिपाल को हराने के बाद अपनी जीत के उपलक्ष्य में गंगई कोंडा चोलापुरम नामक एक नई राजधानी का निर्माण किया? तो किन्होंने किया था, ये हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। तो इसका आंसर है option D that is Rajendra Chola one. Question number 32 is during whom reign of Chola king the text of Tamil poets Appar, Sambandar and Sundarar were collected and edited into one compilation called Thirumurai. Chola राजा के शासनकाल के दौरान तमिल कवियों अपर, संबंदर और सु, और सुंदरार के ग्रंथों का एकत्र किया गया और थिरुमुरै नामक एक संकलन में संपादित किया गया। तो इसका आंसर क्या रहेगा? तो इसका आंसर है आपका option B that is Rajendra Chola one.
Question number thirty third is with reference to the Chera dynasty consider the following. तो अब बात कर रहे हैं ये chera dynasty की। तो पहला क्या बताया गया है, Karnar was his court poet. Second में बताया गया है took the title of Adhiraj. तो आपने ये बताना है which of the above statement are correct about Nedum Cheralathan. तो कौन सी स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस है, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर रहेगा ऑप्शन सी, ये दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। Question number thirty fourth is who among the following considered as the author of Sanskrit lyrics Mukundamala and Perumal Tiru Tirumozhi which are compiled as a part of Nalayira Divya Prabandham. तो इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से किस संस्कृत गीत मुकदमाला और पेरुमल तिरुमोझी के लेखक के रूप में माना जाता है जिन्हें नलियर दिव्य प्रबंधम में एक भाग के रूप में संकल्प संकलित किया गया है। तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका है answer option B, that is Kulasekhara Varma. Question number, question number thirty fifth is who among the following was popularly known as Vanavarbhavan, which means either one whose kingdom reaches up to the sky or the one who loved by the god. तो किसे जाना जाता है इसे? आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है option A, that is Uthiyan Cheralathan. Question number thirty six is who was the first known ruler of Chera of Cranganore. तो क्रेनगागोर के चेरा का पहला ज्ञात शासक कौन था? तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो इसका आंसर है Raja Shekhar Varma. Question number thirty seventh is which of the following Chera king was popularly known as Kadali Pirakutiya, Velkelu Kuttuvan, Senguttuvan and Cenkuttuvan. तो आपके पास ये चार ऑप्शंस हैं, आप इन्हें एक बार देख लीजिए। तो किन्हें जाना जाता है इन, इन सब नाम से? तो इसका आंसर है option A, that is Senguttuvan Chera. Question number thirty eight is who among the following was the ro-, was the last ruler of the later Chera dynasty. तो इसमें क्या पूछा गया है, निम्नलिखित में से कौन पर्वती चेर वंश का अंतिम शासक था? तो कौन था? तो इसका आंसर है option D, that is Ramavarma Kulasekhara. तो यहाँ पे हमारा ये आज का सेशन ख़त्म होता है। I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो। Thank you so much for watching.